अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स। तो आज हम बनाने वाले हैं gajarkahalwa, जो हर सर्दी में हर घर में बनता है। तो चलिए मैं इसे बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आप कर दें हमारे चैनल को सब्सक्राइब। ये ऐसी और वीडियो चाहिए आप लोगों को तो उसके लिए आप लोग को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन पे भी ज़रूर क्लिक करें। तो चलिए मैं इसे शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइव के जी के आसपास गाजर लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी थ्री के जी के आसपास milk. Milk से हमें इसे पका लेना है बिल्कुल अच्छे से, बिना milk के तो मज़ा ही नहीं आता गाजर के हलवे में। तो इस तरीके से हम सर्दियों में gajarkahalwa का एक अलग ही स्वाद होता है, तो आप लोग इसे ज़रूर बनाएं। तो इतने milk को हमारे गाजर में सूखने के लिए कम से कम तो एक डेढ़ घंटा जाएगा हमारा। तो इस तरीके से हमें बिल्कुल mix करेंगे हम इसे और डेढ़ घंटे का वेट करेंगे, इसे पका लेंगे और हल्का हल्का चलाते रहेंगे बीच बीच में इस तरीके से। तो हम लोग अभी वेट करेंगे, डेढ़ घंटे के बाद ये किस कंडीशन में आता है, फिर हम इसका आगे का process करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, ये बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो ये देखिए हमारा हलवा में बिल्कुल भी दूध दिख ही नहीं रहा है, सारा सूख चुका है डेढ़ घंटे के बाद। तो अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ sugar. Suger आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, क्योंकि गाजर मीठा है या नहीं वो आपके अकॉर्डिंग गाजर के लगता है। मेरा यहाँ गाजर बहुत मीठा तो मैंने बहुत कम suger ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अपने dry fruits, जो भी आपको पसंद है, आप जो भी अवेलेबल है आपके पास आप वो ऐड कर सकते हो। ये बिल्कुल ऑसम हलवा है, सर्दियों के लिए तो बहुत ही लाजवाब है, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मैंने यहाँ ऐड कर लिया है सारे dry fruits. अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी ghee. Ghee के बिना तो gajarkahalwa का कोई मतलब ही नहीं है, देसी घी के बिना तो मज़ा ही नहीं आता। तो अब मैं इसमें भर के डालूँगी देसी घी और अच्छे से इसे मतलब भूंज लेना हमें। जो भी चीनी ने हमारा, suger ने हमारा मॉइस्चर छोड़ा है वो भी एकदम सुखा लेना है हमें एकदम मस्त में। और बहुत ही टेस्टी ये हलवा होता है, बहुत ही गजब का। तो आप लोग हमें comment करके बताएं आप लोगों को कैसा लगा ये हलवा, और आप लोग खुद भी ट्राई करेंगे। ये देखें, वाह माशाअल्लाह, ये बिल्कुल मस्त लग रहा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे mawa, खोवा जो भी होता है वो हम डालेंगे इसमें भर के। यहाँ पर मैंने आधा के जी के आसपास मैंने mawa लिया है, वो हम डालेंगे इसमें। इसे भी हम करेंगे अच्छे से mix यूँ। अगर आप लोगों को कहीं पे कुछ भी लगे, अच्छा लगे, बुरा लगे, आप लोग ज़रूर comment करके बताएं। मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे सुधारूंगी या बेटर करूंगी। हम्म, चलो अब मैं इसमें थोड़ा सा ghee और ऐड करूंगी, मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो मैं यहाँ पे ghee और ऐड करूँगी।
ये वाव, इसका कलर कितना मस्त आया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये हलवा। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है, आप लोग ज़रूर बनाएं। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, आप लोग एंड तक देखते रहना। तो देख सकते हैं बिल्कुल सर्व के लिए रेडी हो चुका है हमारा हलवा। आप इसे आप सर्व कर सकते हो, ऊपर से आप गार्निश भी कर सकते हो ड्राई फ्रूट के साथ, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये देखिए अब मैं इसे कर लेती हूँ सर्व। बिल्कुल रेडी है हमारा हलवा, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा हो रहा सर्व। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।